आप सबको नमस्कार। आप सब उपस्थित हो रहे होंगे ऐसा विश्वास है। विकास चौधरी जी, विनेश्वरी श्रीवास्तव सबसे पहले उपस्थित हुए हैं। दिलीप सोलंकी, योगेश महाजन, शैलेंद्र ठाकुर, नीलम शुक्ला जी, सुनील रातौरी जी, रेखा वर्मा, मनोरंजन साहू, पूनम जी आदि सब समय पर उपस्थित हो गए हैं। कल हम लोगों ने उदावर्त के बारे में चर्चा की थी। आज हम कुपोषण जन्य व्याधियों के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। कुछ प्रश्न हैं उनके बारे में जो उनकी हमारे चिकित्सकों की शंकाएं हैं दूर करने का प्रयास करूंगा। डॉक्टर वंदना पाठक जी का प्रश्न है कि पैरों के सोल्स में गीलापन होने का अनुभव होता है। वरिष्ठ नागरिक हैं। कई बार जब कफ का आवरण हो जाता है वायु में तो इस प्रकार के लक्षण प्राप्त होते हैं। एक ज्वर होता है प्रलम्य प्रलम्पिन्यव ज्वर। प्रलम्पिन्यव गात्राणि घर्मेण गौरणे चा मंदज्वर विलेपी चा ससीता सात प्रलेपका। प्रलेपक ज्वर। प्रलेपक ज्वर में भी हाथ पैरों में ऐसा लगता है कि गीला कपड़ा रखा हुआ है, इस प्रकार की महसूस होती है। ह्रस्वते चरणों यस भवेताम चुप सुप्त पाद सुप्त को पाद हर्षा सब विज्ञा कफ वात प्रकोपता। पाद हर्ष में भी इस प्रकार की अनुभूति हो सकती है, इसमें कफ का आवरण होता है, ये निश्चित है। ऐसी अवस्था में सैंधवादि तेल से अच्छी तरह मालिश करें और मालिश करने के बाद गर्म पानी में थोड़ा नमक पड़ा हो उसमें सेक करें, सुबह और शाम दोनों टाइम। साथ साथ में महायोगराज गुग्गुलु, अमृतादि गुग्गुलु दो दो गोली दिन में दो बार पानी के साथ दें। साथ में पंचकोल का काढ़ा, पंचकोल क्वाथ थर्टी एम एल खाली पेट में दोनों टाइम दें। ये लगातार आप पंद्रह बीस देंगे तो निश्चित रूप से आराम होगा। यदि जैसा मैंने अभी कहा था प्रलम्पन्य ज्वर हो, प्रलेपक ज्वर हो, तो उसमें भी फिर त्रिभुवन कीर्तिरस, त्रिभुवन कीर्तिरस 125 मिलीग्राम, श्रृंग भस्म 250 मिलीग्राम दिन में दो या तीन मात्राएं शहद के साथ पेशेंट को देना चाहिए। इससे रोगी को आराम होगा। ये भी देख लें कि पेशेंट डायबिटिक तो नहीं है। अगर डायबिटिक है तो डायबिटीज़ का भी समुचित इलाज करना पड़ेगा। कई बार डायबिटिक न्यूराइटिस की वजह से भी इस प्रकार के लक्षण प्राप्त हो सकते हैं। डॉक्टर भूपेंद्र मणि त्रिपाठी श्वित्र की चिकित्सा के बारे में जानना चाहा है। आप चरक संहिता में देखेंगे जो कुष्ठ अध्याय है, कुष्ठ के अध्याय के लास्ट में, अंतिम लास्ट में श्वित्र का वर्णन किया है। इससे यह जाहिर होता है और यह शास्त्र भी कहता है कि जो चिकित्सा कुष्ठ की है वही चिकित्सा श्वेत कुष्ठ की है। और श्वेत कुष्ठ पृथक इसलिए वर्णन किया कि इसके कारण और विशेष चिकित्सा अलग है, इसलिए अलग से वर्णन श्वेत्र का किया है। लेकिन जैसा लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में कहा है, सूत्राणाम सविशेषम योक्तव्यम सर्वतो विशुद्धानाम सूत्रे संसनाम अग्रे मलपुरस स्ते सागुडा। जो कुष्ठ रोग में संशोधन की चिकित्सा कुष्ठ वर्णित है, वो चिकित्सा सारी की सारी की चिकित्सा श्वेत कुष्ठ में करना चाहिए। बहुदोषा संशुद्ध कोष्ठी बहुसो अनुरक्षता प्राणान दोषे हति मात्रा हते वायु हन्यात बलमाशु वातोत्तरेषु सर्पी वमनम श्लेष्मोत्तरेषु कुष्ठेषु पित्तोत्तरेषु मोक्षो रक्तस्य विरेचनम चाग्रे। तो वमन, विरेचन, वस्ति, नस्यकर्म ये सब विस्तृत रूप से करने के पश्चात फिर श्वेत रोग की विशेष चिकित्सा करना चाहिए। विशेष रोग की चिकित्सा में सर्वप्रथम बताया है मलपूरस और गुड़। मलपूरस ये कंफ्यूजिंग ड्रग है। आचार्य चक्रदत्त ने इसको कठगुलर कहा है। क्योंकि निर्देश ये है कि स्रंसन क्रिया अर्थात विरेचन क्रिया कराने के लिए मलपूरस और गुड़ का सेवन कराया जाता है, लेकिन कठगुलर मेरे हिसाब से कसाय प्रधान द्रव्य है और ये विरेचन नहीं कराता है। हो सकता है कठगुलर के मलपूरस से कोई दूसरा औषधि आचार्य को मान्य हो। तो मैं अपने चिकित्सा में क्या करता हूँ, इसकी जगह मलपूरस यानी कठगुलर की जगह त्रिव्रत या अमलतास गुदा थर्टी ग्राम लेकर के उसमें गुड़ मिला करके और संसरण कर्म करने के लिए पेशेंट को, संसरण कर्म वैसे भी अमलतास से होता है और लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में भी है संसरण कर्म करना है। सूत्राणाम सविशेषम योक्तव्यम सर्वतो विशुत्तानाम सूत्रे संसरणम अग्र मलपुर सागुड़ा। इसलिए अमलतास थर्टी ग्राम लेके इसका गुड़ गुड़ ले लें बीस ग्राम और दोनों को मिला करके खाली पेट में प्रातःकाल सेवन कराएं तीन दिन तक। इससे दिन में दो तीन बार मोशन होता है और ये विशिष्ट चिकित्सा कही गई है सूत्र श्वेत कुष्ठ की। उसके बाद एक काढ़े का उल्लेख है। मलपू असनम प्रियंगु सत्पुष्पाम चामसा समुत्वात पलासम वाक्षारम फलितोबेतम यथाबिलम। इसमें अमलतास गुदा या निशोथ, कठगुलर, विजयसार, प्रियंगु, बड़ी सौंफ और खदिर, ये छह औषधियां इक्वल क्वांटिटी में लेकर यवकुट कर लें। चार चम्मच दवाई, चार कप पानी, एक कप बचे तब तक पकाएं। ऐसा एक कप सुबह शाम को दोनों टाइम देना चाहिए। लगातार एक माह तक इसका प्रयोग करें, इससे बड़ा लाभ मिलता है। जो मैंने पहले बताया, अमलतास गुदा और गुड़ खिला करके प्रातःकाल देवें खाली पेट में विरेचनार्थ संसरण कम करने के लिए। ये लगातार तीन दिन दें और प्रातःकाल धूप में रोगी को जरूर बैठाएं। इससे रोगी को और आराम प्राप्त होता है। साथ में एक लेप का मैं उल्लेख करना चाहूँगा जो कि बहुत ही उपयोगी है। मूली बीज चूर्ण सौ ग्राम, वाकुची बीज चूर्ण दो सौ ग्राम, सॉरी वाकुची अगर आप सौ ग्राम लेते हैं तो दो सौ ग्राम मूली बीज, क्योंकि वाकुची बीज ज़्यादा लेने से स्फोट जल्दी हो जाते हैं और तकलीफ होती है, इसलिए एक दो का रेशियो रखें। सौ ग्राम वाकुची तो दो सौ ग्राम मूली बीज, इनका बारीक चूर्ण तैयार करके शीशे में भर के रख लें और इसको गोमूत्र में पीस करके लेप तैयार करें और जहाँ जहाँ पे श्वेत कुष्ठ हो वहाँ इसका लेपन करें। चौबीस घंटे में एक बार लेप लगाना चाहिए। आप देखेंगे लेप लगाने के बाद उस स्थान में स्फोट पैदा होते हैं। स्फोट यदि होते हैं तो समझ लीजिए हमारी औषधि कार्य कर रही है। अगर स्फोट ज़्यादा हो तो कंटक से भेद करके और बाद में चाल मोगरा तेल उसमें लगाना चाहिए प्रतिदिन। तो ऐसा लेप लगातार पंद्रह दिन तक आप पेशेंट में लगाएं।
आप देखेंगे कि एक महीने के अंदर पेशेंट बहुत हद तक ठीक हो जाता है। पर यहाँ आवश्यक है साध्यता साध्यता की देखने की, साध्य है कि असाध्य है। चरक कहते हैं यदि मंडल आपस में बहुत मिले हुए हो, बीच बीच में कोई अवकाश ना हो, बड़े बड़े चकत्ते हो और रोम श्वेत कुष्ठ के स्थान के रक्त वर्ण के हो गए हों, ऐसा और एक वर्ष का पुराना हो, एक वर्ष से ऊपर का हो, तो यह श्वेत कुष्ठ असाध्य की श्रेणी में आता है। यत परस्पर तो अभिन्नम बहु यत रक्तलोमवत यच्च गणोत्पन्नम तत्सूत्रम नैव सिद्ध्यति। ऐसा सूत्र साध्य नहीं है। साध्य कौन सा है? ऐसा सूत्र रोग जो एक वर्ष का हो, एक वर्ष का, एक वर्ष के ऊपर का ना हो, एक वर्ष के नीचे का हो, मंडल बहुत एकदम से मिले हुए ना हो, अलग अलग हो, बीच बीच में अवकाश हो, पांडुरवर्ण हो और वहां के रोम जो है रक्तवर्ण के न हुए हो, ऐसा सूत्र साध्य होता है। अरक्त लोम तनुयत पानु नाति चरोथतम मध्यावकाशो सोच्छुन्नु तत्सूत्रम साध्यम उच्यते। इसके कारणों का भी कुछ पृथक से वर्णन किया है। वचांस तथ्यानि कृतघ्न भावो निंदा सुराणाम गुरुधर्षणाम पापक्रिया पूर्व कृतम च कर्म हेतु किलासस्य विरोधी चान्यम। हमेशा अतथ्य वाचन करना, झूठ बोलना, गुरु देवताओं का अपमान करना और विरुद्ध आहार का सेवन तो है ही। ऐसा व्यक्ति श्वेत कुष्ठ से आक्रांत हो जाता है। तो ये जो मैंने ट्रीटमेंट बताया वो आप दें। साथ में पंचनिम्ब बटी, आरोग्यवर्धिनी दो गोली सुबह शाम को, ये तो देना ही है। और जो आप रस औषधियाँ देते हैं, गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम, रसमाणिक 60 मिलीग्राम, गंधक रसायन 250 मिलीग्राम, ये आप देते रहें। लेकिन जो विशेष चिकित्सा मैंने बताई वो जरूर करें, उससे निश्चित रूप से रोगी को आराम होगा। डॉक्टर मनोरंजन साहू, कान के पर्दे में छिद्र होने पर क्या चिकित्सा? ये प्योरली सर्जिकल प्रॉब्लम है, लेकिन फिर भी कोशिश तो करना चाहिए। इसके लिए सारीवादी बटी और लाक्षारी गुग्गुलु, सारीवादी बटी लाक्षारी गुग्गुलु दो दो गोली दिन में दो बार दें। और बिल्व तैल, बिल्व तैल चार चार बूंद कानों में डालें और अच्छी तरह सफाई, जो बर्ड्स आते हैं उससे चले सफाई करते रहें। और बिल्वादि तैल का या हिंगवादि तैल का कर्ण पूर्ण करें दस बूंद, चार बूंद की मात्रा में।
ज्योति वर्मा, इन्होंने एम्पुलरी कार्सिनोमा के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। ये वास्तव में असाध्य व्याधि है और बहुत ही रेयर मिलता है, बहुत ही कम मिलता है और लाइफ थ्रेटनिंग है, लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज है, रेयर मैलिग्नेंट है। इसको rare malignant tumours originating at the ampulla of Vater in the last centimetre of the common bile duct. Bile duct के अंतिम सिरा में, जहाँ पर वो ड्यूडनम में और एम्पुलरी पेपिलिया में प्रवेश करते हैं, वहाँ पर ये अंतिम छोर में इस प्रकार का मैलिग्नेंट ट्यूमर हो जाता है। इसको बोलते हैं एम्पुलरी कार्सिनोमा। जैसा मैंने बताया, ये असाध्य है। इसमें जो बाइलरी ऑब्स्ट्रक्शन चूंकि इसमें होता है और उससे संबंधित लक्षण मिलते हैं, जैसे कि येलोइश स्किन और आई, आंख और त्वचा पीली वर्ण की, क्ले कलर्ड स्टूल, मिट्टी के समान स्टूल निकलना, एब्डोमिनल पेन, फीवर कभी-कभी हो जाता है, ब्लीडिंग फ्रॉम रेक्टम, ब्लीडिंग भी हो सकती है, नासिया, वोमिटिंग और वेट लॉस, ये लक्षण रोगी में प्राप्त होते हैं। तो जैसा मैंने बताया, रेयर है और निश्चित रूप से इसका आयुर्वेद में हंड्रेड परसेंट क्योर ट्रीटमेंट नहीं है, लेकिन अगर पेशेंट जोर दे ट्रीटमेंट के लिए तो ट्रीटमेंट करना भी चाहिए। इसके लिए हीरक भस्म चार सौ मिलीग्राम, स्वर्ण सूत शेखर रस पाँच ग्राम, वैक्रांत भस्म दस ग्राम, इनकी साठ पुड़ियाँ बना लें। एक पुड़िया सुबह शाम शहद के साथ सेवन करें। इसके अलावा कांचनादि गुगुलू टैबलेट नियो दो दो गोली दिन में दो बार सेवन कराएं। शुद्ध शिलाजीत पाँच सौ मिलीग्राम दिन में दो बार दूध के साथ सेवन कराएं। इससे भी रोगी को आराम मिल सकता है। ज्योति गुप्ता जी ने, उनका पेशेंट है इक्कीस वर्ष का, फीमेल है, माइग्रेन है, पीसीओडी है, थायराइड है और ten M M G B stone भी है, गाल ब्लैडर स्टोन भी है। अनेक डिसीज हैं। तो मैं तो सलाह ये दूंगा कि सबसे पहले पेशेंट का विरेचन करा दें। विरेचन करने से माइग्रेन, पीसीओडी, स्टोन में भी लाभ प्राप्त होगा। माइग्रेन के लिए एक नस्य मैं आपको बता रहा हूं, केसर सिद्धित दुग्ध नस्य। केसर पाँच ग्राम शुद्ध घृत में भूंज लें थोड़ा से, और पाँच ग्राम ही शक्कर लेकर के केसर में मिला के बारीक पीस लें और शीशे में भर के रख लें। जिसको माइग्रेन हो उसको विधिवत रोगी को सैया में लेटा करके विधिवत पोजीशन दे करके नस्य कर्म देना है। ये जो मिश्रण है शक्कर और केसर का, इसको लगभग 500 मिलीग्राम निकालें और दो चम्मच दूध में घोल लें। दूध और गोदुग्ध हो तो अच्छा रहेगा, गोदुग्ध ज़्यादा फायदा करता है। उसमें घोल करके चार से छः बूंद दोनों नासा में दोनों टाइम डालना है, सुबह और शाम को। लगातार बीस दिन आप प्रयोग करिए, इससे बहुत ही अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इसके अलावा योगेंद्र रस 60 मिलीग्राम, 250 मिलीग्राम, वात कुलंतक 60 मिलीग्राम, ये एक मात्रा है। ऐसी दो मात्रा या तीन मात्रा शहद के साथ आप रोगी को सेवन कराएं। पथ्यादि क्वाथ इसमें बहुत लाभप्रद होता है। पथ्यादि क्वाथ चार चम्मच, चार चम्मच पानी भोजन के बाद दोनों टाइम, इसका प्रयोग आप पेशेंट को कर सकते हैं। पेट साफ रहे ये हमेशा ध्यान रखें और ज़्यादा प्रयास करें कि बृंहण चिकित्सा करें। इसके लिए एक हलवा का निर्माण किया जाता है। चने की दाल करीब 50 ग्राम भिगो दें एक दिन पहले, प्रातःकाल उसको अच्छी तरह पीस लें और 50 ग्राम घृत में इसको अच्छी तरह भूंजें और 50 ग्राम ही शक्कर डाल करके इसके हलवा का निर्माण करें। यह प्रातःकाल सूर्योदय के पहले आप इसका सेवन करें, इससे भी बहुत ही लाभ प्राप्त होता है। तो इस तरीके से माइग्रेन का ट्रीटमेंट आप पेशेंट में कर सकते। पीसीओडी है, पीसीओडी के लिए सबसे अच्छी बस, बस्ती होती है लेखन बस्ती, उसका प्रयोग करें। लेखन बस्ती के बारे में मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। थायराइड में भी लेखन बस्ती काम करेगी और साथ साथ में जो जलकुंभी का योग मैंने बताया है उसका भी प्रयोग आप इसमें करेंगे तो निश्चित रूप से लाभ होगा। इसके अलावा कांचनादि गुल, गोक्षुरादि गुल दो गोली दिन में दो बार पानी के साथ देना चाहिए। गाल ब्लैडर स्टोन के लिए एक योग मैं बताता रहता हूँ हमेशा, उसमें कुटकी, गोक्षुर, ककड़ी बीज और शतावरी, ये चारों को मिला करके बारीक चूर्ण तैयार कर लें और एक एक चम्मच दिन में दो या तीन बार इसका सेवन करें लगातार तीन महीने तक, तो धीरे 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 गल कर ये निकल जाएगी। इसकी एक टैबलेट भी इसी जो मैंने फार्मूला बताया एक कंपनी ने तैयार किया है, मैंने शायद आपको नंबर भी भेजा होगा।
जिसको G S Tripsy tablet G S Tripsy के नाम से एक कंपनी ने बनाया है, वो भी आप मंगाकर प्राप्त कर सकते हैं। वो दो दो गोली दिन में तीन बार देने से गाल ब्लैडर स्टोन चला जाएगा। साथ में इन तीनों रोगों के लिए जैसा मैंने बताया, कोष्ठ शुद्धि बहुत ही आवश्यक है। डॉक्टर रजनीश शर्मा, इन्होंने प्रश्न किया है पर मुझे समझ में नहीं आया कि श्वेत क्या है। अगले बार थोड़ा स्पष्टता प्रश्न करें तो अच्छा रहेगा। Doctor K N Gangwar, erectile dysfunction due to diabetes type of two, सही बात है। जिनको डायबिटीज़ टू होता है उनको इरेक्टाइल फंक्शन में प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले तो डायबिटीज़ कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि ब्राह्मण दवाई लेने से इधर डायबिटीज़ बढ़ जाता है। मान लीजिए हम अश्वगंधा, शतावरी, सफ़ेद मूसली ये सब देते हैं, इसकी वजह से कई बार डायबिटीज़ बढ़ जाती है। तो डायबिटीज़ को कंट्रोल करते हुए हमको इरेक्टाइल फंक्शन का ट्रीटमेंट करना है। इसके लिए सबसे बढ़िया संशोधन है। संशोधन कराएं, दोनों कार्य होंगे, डायबिटीज़ में भी आराम होगा। और शोधन के पश्चात फिर बाजीकरण औषधियाँ जैसे पुष्प धन्वारस 125 मिलीग्राम, सिद्ध मकर ध्वज 125 मिलीग्राम और बसंत कुसुमाकर 125 मिलीग्राम, इनको दिन में दो बार कौच पाक आता है, केवाच का बाद पाक, कौच पाक के साथ देवें। नहीं हो कौच पाक तो ब्राह्मी रसायन के साथ सेवन कराएं तो इससे रोगी को निश्चित आराम प्राप्त होगा, बशर्ते कि डायबिटीज़ आपकी कंट्रोल हो। डॉक्टर मनीष खरे, इन्होंने प्रेगनेंसी में कैल्शियम देने से कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, बिल्कुल सही है। आधुनिक जो दवाइयाँ हैं कैल्शियम की, उसके देने से, आयरन देने से कॉन्स्टिपेशन होता है। तो आयुर्वेद में ऐसी कौन सी दवा, कौन से कैल्शियम के तत्व हैं जो हम दे सकते हैं? तो हमारे जो आयुर्वेद में यदि कैल्शियम देना है तो सबसे बढ़िया मुक्ता प्रवाल पंचामृत 125 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम और शंख भस्म 250 मिलीग्राम, ये एक चम्मच सुबह शाम को च्यवनप्राश के साथ देवें तो इससे कॉन्स्टिपेशन भी नहीं होता और कैल्शियम की पूर्ति भी होती है। साथ में दूध है, दही है, जो दुग्ध के विकार हैं उनका भी सेवन आप औषधियों की जगह कर सकते हैं। दूसरा एक सफ़ेद तिल बहुत ही उपयोगी है। सफ़ेद तिल, सफ़ेद तिल दो चम्मच सुबह और शाम को सेवन कराएं, इससे भी आवश्यक कैल्शियम की पूर्ति शरीर में हो जाती है और विबंध भी इससे नहीं होता है।
ज्योति वर्मा, उन्होंने क्रॉनिक रिंग वर्म के ट्रीटमेंट के बारे में पूछा है। ये भी बहुत ही कष्ट साध असाध्य जैसी व्याधियाँ हैं। ये ज़्यादातर क्वाइन पोर्शन में, जंघों के मूल पोर्शन में ये ज़्यादातर रिंग वर्म होता है और गर्दन में भी बहुत होता है। तो इसमें सब सबसे अच्छा है कि साफ सफाई का ध्यान रखें, निम्ब पत्र क्वाथ से प्रक्षालन करें। प्रक्षालन करने के बाद इसमें गंधक द्रुति का लेपन करें। गंधक द्रुति लेप से काफ़ी अच्छा आराम प्राप्त होता है। और इसके पहले शोधन करा दें। इसमें वमन विरेचन, क्योंकि स्किन डिसीज है और स्किन डिसीज के लिए सबसे पहले संशोधन है, तो वमन विरेचन और वस्ती, वस्ती में जो मैंने सोरियासिस के बारे में चर्चा की थी, जो सिद्धार्थक स्नान है, मुस्त मदनम त्रिफला करंज आरगवध कलिंग यवाहा, ये सिद्धार्थक स्नान आप कुछ अध्याय में दे सकते हैं। इन औषधियों की वस्ती, इन औषधियों का काढ़ा और इन औषधियों से वहाँ प्रक्षालन भी रोगी कर सकते हैं। इसके अलावा टेक्जिमा टैबलेट दो गोली सुबह, दो गोली शाम को, टेक्जिमा आयन का आइंटमेंट का भी प्रयोग वहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन गंधक द्रुति ज़्यादा फायदा करती है। इसके अलावा आर्टिप्लेक्स लोशन भी बहुत लाभदायक है, चरक कंपनी का है, इसका भी प्रयोग आप रोगी में कर सकते हैं। लगातार ये ज़रूर है कि लगातार आप दवाइयों का सेवन कराएं लगभग दो या तीन महीने तक, तो निश्चित रूप से रोगी को आराम प्राप्त होता है। शैलेंद्र ठाकुर जी ने एक प्रश्न किया है, आंखों के नीचे काले धब्बे हो जाते हैं जिसको झाइयाँ कहते हैं, वो हो जाते हैं, उसके बारे में उन्होंने पूछा है कि जो आपने एक हरिद्रा, चारोली और गुलाब ये एक योग बताया था मुख की झाइयों के लिए, तो क्या हम विडालक के रूप में प्रयोग कर सकते हैं? तो हाँ, बिल्कुल विडालक के रूप में भी इसका प्रयोग किया जा सकता है। वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं, जो क्रियाकल्प है नेत्र तर्पण के, क्रियाकल्प बोलते हैं नेत्र तर्पण को, उसमें सात प्रकार के क्रियाओं का वर्णन है जो हम लोग बहुत कम करते हैं। पहला है सेक, दूसरा है पीड़िका पिंडिका, तीसरा विडालक, चौथा आश्चोतन, अंजन, पुटपाक और नेत्र तर्पण। इतनी प्रकार के ट्रीटमेंट हैं। तो विडालक जरूर इसमें फ़ायदा करेगा। मैं विडालक का एक योग और मैं आपको बताना चाहूँगा, जो आंखों के नीचे जो झाइयाँ हो जाती हैं उसके लिए ये बहुत ही उपयोगी है, अनुभूत योग है। आप चाहें तो इसको नोट कर लें। इसमें यष्टि मधु, गैरिक, दाडिम, रसांजन, घृत कुमारी कल्क, इन सब का लेप तैयार करके विडालक के रूप में प्रयोग करें। फिर से मैं रिपीट करता हूँ, यष्टि मधु, गैरिक, दाडिम, रसांजन, घृत कुमारी, उसका कल्क ले लें और सब औषधियों में मिला करके लेप तैयार कर लें और इस लेप को विडालक के रूप में प्रयोग करें पलकों के नीचे, तो इससे जो कालापन है वो चला जाएगा। लगातार 20-21 दिन तक इसका प्रयोग करें। डॉक्टर भारत ठोक, उन्होंने पूछा है कि एंजियोप्लास्टी के पश्चात क्या हम वमन विरेचन करा सकते हैं? तो बिल्कुल करा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सावधानी से कराएं, बहुत तीक्ष्ण वमन ना कराएं और पेशेंट की हालत ठीक ना हो तो विरेचन तो निश्चित रूप से आप करा सकते हैं। डॉक्टर संघमित्रा लोखंडे, वस्ती द्रव्यों की मात्रा कैसे निश्चित करें काढ़े बनाने के लिए? बिल्कुल वाजिब प्रश्न है। तो एक चीज़ समझ लीजिए कि एक भाग द्रव्य अगर है तो उसका आपको 8 गुना पानी लेना पड़ेगा। जैसे 100 ग्राम द्रव्य है तो आपको 800 एम एल पानी लेना पड़ेगा और चतुर्थांश शेष रहने तक पकाना है। मैं हमेशा 300 एम एल या 400 एम एल काढ़े लेने के लिए आपको बताता हूँ। तो 300 या 400 एम एल काढ़ा प्राप्त करने के लिए 200 ग्राम दवाइयाँ ले लीजिए। मान लीजिए 2 दवाइयाँ हैं तो 50-50 ग्राम ले लीजिए, 3 दवाइयाँ हैं वैसे डिवाइड कर लीजिए। तो 200 ग्राम यदि दवाइयाँ हैं तो इसमें 1200 एम एल पानी डालिए और 300 एम एल शेष रहने तक पकाइए। 400 एम एल प्राप्त करना है तो इसमें 1600 एम एल पानी डालिए और 400 एम एल शेष रहने तक पकाइए। तो कहने का तात्पर्य है कम से कम 200 ग्राम औषधियों के लिए आवश्यकता है यदि आपको काढ़ा 300 या 400 एम एल बनाना है। बाकी और तो आपको मालूम ही है कि उसमें और क्या-क्या चीज़ मिलानी है, लेकिन जो आपने पूछा है मैं समझता हूँ आप सेटिस्फाइड होंगे। पंकज पांडे, उन्होंने कालवस्ती के पूर्व और पश्चात कर्म क्या होते हैं? विशेष पूर्व कर्म पश्चात कर्म नहीं होते हैं, लेकिन बाह्य अभ्यंग और बाह्य स्वेदन वस्ती के पूर्व, वस्ती के पश्चात और वस्ती के दौरान करते रहना चाहिए। पश्चात कर्म के रूप में लघु आहार देवें और जो वर्ज्य विषय हैं उच्चैर्भासम रतक्षोभम अतिचंक्रमणासने अजीर्णा अहित भोज्य चा दिवा स्वप्नम च मैथुनम, ये वर्ज्य विषय। और उष्णोदकोपचारी साद गर्म पानी हमेशा पिलाना चाहिए। उष्णोदकोपचारी साद ब्रह्मचारी क्षपास्य सक्कर्ण मूत्रो अनिरुद्गार अनुदीर्णासन धार्यत व्यायामम उच्चैर्वचनम क्रोध शोको हिमातपौ वर्जयत प्रवातम च सेवे शयनासनम स्नेह पीत्वा नरा स्नेहम प्रतिभुंजान एवं च। तो ये लक्षण जो बताए हैं योग क्या करना और क्या नहीं करना, वो उसका पालन जरूर करना चाहिए। बाकी इसमें संसर्जन क्रम देने की आवश्यकता पश्चात कर्म के रूप में नहीं होती है। डॉक्टर आर बी प्रजापति, निरूह बस्ती कम से कम कितने समय तक धारण करना चाहिए? अब ये आपकी विशेषता है, पेशेंट को परीक्षण कर लीजिए। अगर कॉन्स्टिपेटेड पेशेंट है तो रात्रि को थोड़ा त्रिफला दे दीजिए, उसके बाद निरूह बस्ती दीजिए। वैसे मेरे अनुभव से अगर 10 से 15 ग्राम तक बस्ती रुक जाती है, 5 मिनट भी यदि बस्ती निरूह रुक जाती है तो उसका एक्शन हो जाता है। लेकिन जैसा आप जानते हैं कि अधिक अधिक देर तक यदि रुक जाए तो रोगी को कष्ट कष्टदायक भी हो सकता है। ऐसी अवस्था में तुरंत निरूह बस्ती को निकालना चाहिए। लेकिन सामान्यतः कई चिकित्सकों की शिकायत होती है कि लगाए और तत्काल निकल जाती है, तो उसके लिए थोड़ा सावधानी करना है, आपको धीरे धीरे प्रवेशित कराना है, बहुत तीव्रता से आप प्रवेश न कराएं। साथ ही साथ पैरों की तरफ थोड़ा से ईंटा वगैरह रख दें ताकि थोड़ा पैर ऊंची तरफ आ जाए, सर नीचे हो जाए तो ग्रेविटेशंस में भी फर्क पड़ेगा। और रात्रि को सोते टाइम हल्का रेचक द्रव्य हेरन एरन तैल ट्वेंटी एम एल या त्रिफला चूर्ण या हरड़ चूर्ण रात को दे दें, <coughs> मोशन क्लियर हो जाएगा तो बस्ती का धारण भी बढ़ जाएगा। लेकिन पंद्रह मिनट से ज़्यादा रुकना नहीं चाहिए, ये आपको ध्यान में रखना है। डॉक्टर विकास चौधरी जी ने पॉट्स डिसीज के बारे में पूछा है। जो आप जानते ही हैं, स्पाइनल ट्यूबरकुलोसिस के नाम से पॉट्स डिसीज कहा जा कही जाती है। और यह ट्यूबरकुलोसिस जो पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस होता है उसके बाद सब सर्वाधिक रूप में पाया जाता है, यानी सबसे ज़्यादा तो पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस पाया जाता है, लेकिन उसके बाद पॉट्स डिसीज रोगियों में ज़्यादा पाई जाती है। और इसमें निश्चित रूप से बैक पेन होता है, टेंडरनेस होता है, कभी-कभी पैराप्लेजिया डेवलपमेंट हो जाता है, पैराप्लेजिया अधरांगवाद, और काइफोसिस और scoliosis. Kyphosis means forward bending और स्कोलियोसिस मीन्स लेटरल बेंडिंग, ये भी रोगी में हो सकता है।
तो इसमें निश्चित रूप से आपको ट्यूबरकुलोसिस का इलाज करना है। इसमें स्वर्ण बसंत मालती 125 मिलीग्राम, मुक्ता पुराल पंचामृत 125 मिलीग्राम और गिलोय सत्व 250 मिलीग्राम दिन में दो मात्राएँ प्रातः एवं सायं देवें। इसमें बाह्य अभ्यंग तो करा सकते हैं, लेकिन स्वेदन नहीं कराना चाहिए। लेकिन कटिबस्ती, पृष्ठबस्ती और ग्रीवाबस्ती आप चंदन मरालाक्षारी तेल से या अश्वगंधा तेल से करा सकते हैं। औषधियों में सीतोपलादि चूर्ण पाँच पाँच ग्राम दिन में तीन बार, महायोगराज गुगुल दो गोली सुबह, दो गोली शाम को। लेकिन निश्चित रूप से ट्यूबरकुलोसिस आयुर्वेदिक दवाइयों से ठीक हो जाएगा ये कहना थोड़ा शंकास्पद है। इसलिए ऐसे केसेस को यदि ट्यूबरकुलोसिस है तो निश्चित रूप से आधुनिक चिकित्सा की आवश्यकता पड़ सकती है। तो उसमें कोई संकोच नहीं करना चाहिए, पेशेंट को निश्चित रूप से रिफर कर देना चाहिए। डॉक्टर योगेश महाजन ने J R A J R A J R A का मतलब होता है जुवेनाइल रूमेटॉइड आर्थराइटिस, जो कि बच्चों में ही होता है और बहुत ही कॉमन है और 16 वर्ष के नीचे वाले बच्चों को ही ये रोग आक्रांत करता है। कारण इसके अज्ञात हैं, परंतु ऑटो इम्यून डिसीज के डिस्टर्बेंस से, जेनेटिक फैक्टर और एनवायरमेंटल कंडीशन के कारण ये रोग उत्पन्न होता है। ज़्यादा तो जेनेटिक होता है। जॉइंट पेन, स्वेलिंग और स्टिफनेस ये लक्षण मिलते हैं और इसमें हमको आमवात की चिकित्सा ही आपको करना है। लंघनम स्वेदनम तिक्तम दीपनानि कटूनि च विरेचनम स्नेहपानम वस्तिश्याम मारुते सैंधवादेन अनुवासस्य क्षारवस्ति ही प्रशस्यते आमवाते पंचकोल सिद्धम पानान्नम स्थिते रुक्षाशुदो विघातव्यो बालुका पुटक तथा। तो यहाँ पर निश्चित रूप से स्थानिक अभ्यंग, पत्रपिंड श्वेत ये करें, साथ में आमवातारी रस 125 मिलीग्राम, बृहद्वा चिंतामणि 60 मिलीग्राम, महावात विध्वंसन रस 60 मिलीग्राम दिन में तीन मात्राएँ शहद के साथ देवें। साथ में वस्ती भी अगर 10 वर्ष से ऊपर का, 12 वर्ष के ऊपर का व्यक्ति है तो वस्ती का भी प्रयोग आप पेशेंट में कर सकते हैं।
इस तरीके से जो प्रश्न हमारे चिकित्सकों ने पूछे थे, मैंने प्रयास किया है संतुष्ट करने का, और उन सब प्रश्नकर्ताओं को बहुत बहुत धन्यवाद कि ऐसे इन्वॉल्व हो जाते हैं, प्रश्न उनके दिमाग में आते हैं, वो पूछते हैं, अब मैं उत्तर देने का प्रयास करता हूँ। हमारे चिकित्सक डॉक्टर ओम प्रकाश तिवारी जी, दत्ता गायकवाड़ जी, सोनल अग्रवाल जी, संजीव कुमार जी, डॉक्टर राकेश कुमार जी, आशुतोष कुमार जी, महेंद्र चतुर्वेदी जी, उषा तभानी, अश्विनी कुमार साहू, रजनीश शर्मा, ज्योति वर्मा, विनय मित्तल, प्रशांत ससाने, सविता पाटिल, सोनम गोहाने, मनोरंजन साहू जी, विनेश्वरी श्रीवास्तव, प्रकाश सिंह, पंकज शुक्ला जी, भानु प्रताप सिंह, वंदना पाठक जी, ज्योति वर्मा जी, तृप्ति सिंघल जी, अरुण शर्मा जी, शिल्पा पालस्कर, योगेश महाजन, सोनल अग्रवाल, सुनील रातोरी जी, विकास चौधरी जी, ज्योति बाला डामोर जी, संध्या पांडे और मेरे अच्छे मित्र, पटना में अच्छी प्रैक्टिस है पंचकर्म की और वहाँ के प्रख्यात चिकित्सक हैं और हमारे नापार के भी वहाँ के प्रभारी हैं डॉक्टर मणिभूषण जी पटना, मोहम्मद शाहिद ये भी मेरे अच्छे मित्र हैं, परेश मन्या, मुबिन मुल्ला जी। तो ये सब चिकित्सक इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं। आप सबको बहुत बहुत मेरी ओर से हार्दिक धन्यवाद। अब आइए, आज जैसा मैंने पहले बताया था कि माल न्यूट्रिशन, कुपोषण से संबंधित कुछ व्याधियों के के बारे में चर्चा हम लोग करेंगे, क्योंकि सामान्यतः ऐसे रोग जब हम बीएमएस करते हैं तो या तो पढ़ाए नहीं जाते या हम पढ़ते नहीं हैं। इसमें एक पहला सबसे इम्पॉर्टेंट रोग है कार्श्य। स्थौल्य की चिंता तो हर कोई करता है, मेदो रोग की चिंता हर कोई करता है, लेकिन ऐसे बहुत से व्यक्ति हैं कि वो कार्श रोग से पीड़ित हैं, वो कृश हैं, एमिसिएशन है उनको, उनके बारे में भी हमें सोचना चाहिए। तो अब जैसा मैंने बताया, मुख्यतः कुपोषण के कारण या सम्यक रूप से संतुलित भोजन के अभाव में कार्श रोग की उत्पत्ति होती है। <coughs> भोजन के परिपाक के फलस्वरूप यदि रस धातु की सम्यक रूप से उत्पत्ति नहीं होती है तो आगे की जो धातुएं हैं, अग्रिम धातुएं हैं, उनका उचित पोषण भी नहीं होता है। जैसा आप जानते हैं, रस से रक्त, रक्त से मांस, मांस से मेद, अस्थि, मज्जा, एक क्रमशः निर्माण होता है। लेकिन मुख्य जो पोषक तत्व है वह है रस धातु। इसलिए रस धातु यदि अल्प अल्प मात्रा में <clears throat> उत्पन्न होती है पोषण के अभाव से, तो निश्चित रूप से जो अग्रिम धातु हैं उनका भी पोषण नहीं हो पाता और अन्य धातुओं में क्रमशः क्षीणता की उत्पत्ति होती है और जिससे कार्श रोग की उत्पत्ति होती है। इसी को बोलते हैं बाद में जो है कृश रोग हो जाता है। और आप जानते हैं चरक ने अष्टौ निंदती अध्याय में मेदो रोग, स्थौल्य और कृश दोनों को निंदा की है, दोनों अच्छे पुरुष नहीं माने जाते हैं। अष्टौ <coughs> निंदित अध्याय ऐसा वर्णन चरक ने किया है। इसमें रसवाह स्रोतस की विकृति होती है। चरक ने रक्तवह स्रोतस की दुष्टि जन्य रोगों में कृशता का उल्लेख किया है। रसवह स्रोतस जैसा आप जानते हैं, आचार्य चरक ने इसका मूल बताया है हृदय और दस धमनियां, और सुश्रुत ने हृदय और रसवाहिनियां, ये दो रसवह स्रोतस के मूल स्थान बताए गए हैं। इसमें रसवह स्रोतस की ही विकृति होती है और इसी इसी वजह से कृशता की उत्पत्ति होती है। रसवह स्रोतस को हम माइक्रो चैनल या माइक्रो कैपिलरीज कह सकते हैं। आधुनिक दृष्टि से जब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट एवं जीव तत्व का अभाव होता है तब कृशता की कृशता या कार्श रोग की उत्पत्ति होती है। यानी बैलेंस भोजन न प्राप्त होना, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, जीव तत्व पर्याप्त मात्रा में हो, ऐसा भोजन न करना या उनके पास उपलब्ध न होने की वजह से कार्श रोग की उत्पत्ति हो सकती है। निदानों को देखें तो रूक्ष अन्नपान का जो निरंतर सेवन करता हो, अत्यधिक लंघन करता हो, अत्यल्प भोजन करता हो, नपातोला भोजन करता हो और कसाय रस प्रधान द्रव्यों का सेवन अधिक करता हो, निरंतर वेगों का धारण करता रहता हो, निरंतर रात्रि जागरण, नित्य मैथुन, वृद्धावस्था, पंचकर्म का अतियोग, अत्यधिक श्रम करना, शोक शोकागुल हमेशा रहना, क्रोध, भय और चिंता के कारण कार्श रोग होता है। कई बार कुलज जो जेनिटल प्रॉब्लम होते हैं, जेनेटिकल प्रॉब्लम, कुलज व्याधि भी प्राप्त हो सकती है। संप्राप्ति बहुत सिंपल है। ये जो मैंने निदान बताए उनका सेवन करने से रस धातु की अल्प मात्रा में उत्पत्ति होती है, जिसके कारण सर्व धातुओं का पोषण बरोबर ठीक ढंग से नहीं हो पाता और परिणामतः कृशता की उत्पत्ति हो जाती है। लक्षण देखें तो मुख्य जो लक्षण होता है वो नितंब, उदर, ग्रीवा में शुष्कता, यानी वहां मांस की कमी, और इतना पतला पेशेंट रहता है कृश का कि धमनी जाल दिखाई देता है, धमनियां दिखाने दिखने लगती हैं। त्वचा एवं अस्थिपंजर दिखाई देती रहे। अस्थिपंजर पूरा पेशेंट को हम कहते हैं ये तो बहुत अस्थिपंजर है, बहुत दुर्बल है। मुख अस्थि संधि स्थूल हो जाता है।
व्यायाम परिश्रम बिल्कुल नहीं करता, आहार की अनिच्छा हो जाती है, आलस्य, थकान और न तो ठंडी सह सकता न गर्मी सह सकता। मैथुन की क्षमता भी बिल्कुल कम हो जाती है और हमेशा वात रोगों से वो ग्रसित रहता है, क्योंकि क्षय धातुओं में होता है तो धातु क्षयात वात वृद्धि, इसलिए वातज रोग पेशेंट को हमेशा बने रहते हैं। उपद्रव के रूप में प्लीहा वृद्धि, काश, श्वास, क्षय, गुल्म, अर्श, उदर रोग, गृहिणी दोष, ये उपद्रव के रूप में लक्षण कार्श में मिल सकते हैं। अब आइए चिकित्सा के बारे में चर्चा करें। तो सबसे पहले निदान परिवर्जन, आवश्यक होने पर हल्का मृदु शोधन कराएं और सामान्यतः ब्रह्मण चिकित्सा इसमें करना पड़ती है। धातुवर्धक, बलवर्धक, बाजीकरण औषधियों का सेवन, तर्पण औषधियों का प्रयोग, बाह्य एवं आभ्यंतर स्नेहपान, बाह्य अभ्यंग और आभ्यंतर स्नेहपान जैसे अश्वगंधादि घृत, शतावरी घृत, कल्याण घृत, इनका आभ्यंतर स्नेहपान संशमनार्थ लगभग 20 एम एल की मात्रा में भोजन के पहले आप कर सकते हैं। अश्वगंधा घृत ज़्यादा श्रेष्ठ है। अनुवासन बस्ती भी इसमें देना चाहिए अश्वगंधा बला तैल की। अनुवासन बस्ती अश्वगंधा बला तैल की 30 एम एल भोजन के बाद दोनों प्रतिदिन देना चाहिए। इसके अलावा ब्रह्मण बस्ती, सिद्ध बस्ती, सिद्ध बस्ती यवकोल कुलत्थानाम क्वाथः मागधिका मधु, बाजीकरण बस्ती, उसमें अश्वगंधा, केवांच बीज चूर्ण, सफ़ेद मूसली और बबूल फली, इनका सेवन, इनका काढ़ा बना करके बस्ती दी जाती है, जिसको हम ब्राह्मण बस्ती या बाजीकरण बस्ती कहते हैं। इसके अलावा शमन औषधियों के रूप में सिद्ध मकरध्वज 60 मिलीग्राम, प्रवाल पंचामृत 125 मिलीग्राम, अजीर्ण कंटक रस 125 मिलीग्राम, ये दो बार शहद के साथ चटाएं। अश्वगंधा चूर्ण, शतावरी चूर्ण और आमल की चूर्ण, ये ब्राह्मण क्रिया कार्य करते हैं। अश्वगंधा, शतावरी, आमल की बराबर मात्रा में चूर्ण तैयार कर लें कपड़छन, और एक एक चम्मच, बड़ा चम्मच, छोटा चम्मच हो तो दो दो चम्मच दुग्ध के साथ दोनों टाइम सेवन रोगी को कराएं। आसो अरिष्ट में अश्वगंधारिष्ट, बलारिष्ट, द्राक्षासव, सारस्वतारिष्ट और लोहासव, एक साथ दो दो आसोरिष्ट का प्रयोग आप कर सकते हैं। जैसे अश्वगंधारिष्ट, बलारिष्ट दो दो चम्मच, चार चम्मच पानी भोजन के बाद। द्राक्षासव और लोहासव दो चम्मच द्राक्षासव, दो चम्मच लोहासव, चार चम्मच पानी भोजन के बाद दोनों टाइम।
और अश्वगंधा घृत, जैसे मैंने बताया, बला घृत, कल्याण घृत, अश्वगंधा बला तैल, महामास तैल, महानारायण तैल, इन तैलों से शरीर में अभ्यंग पेशेंट को करना चाहिए। आसो इसमें अवलेहों में अश्व <clears throat> अश्वगंधा अवलेह, च्यवनप्राश, ब्रह्म रसायन और आमलक्यादि अवलेह, इसका सेवन निरंतर दुग्ध के साथ कराएं। दीपन पाचन के लिए चित्रकादि वटी, अग्नितुंडी वटी आवश्यकता अनुसार आप दे सकते हैं। इसके अलावा अश्वगंधा, मुलैठी, शतावरी और घृत, इनको मिलाकर उद्वर्तन कराएं। ये ब्रह्मण क्रिया होगी। जो कार्श व्यक्ति हैं उसमें ब्रह्मण द्रव्यों से, जैसे मैंने बताया, अश्वगंधा, मुलैठी, शतावरी घृत में मिलाकर के उद्वर्तन करें। हल्दी और घृत का उपटन लगाएं। इस तरीके से प्रक्रिया करने से साथ साथ में नस्य कर्म भी इसके लिए उपयोगी है। ब्रह्मण नस्य देवें अणुतैल से या इंद्रिय वर्धक तैल से आप नस्य निरंतर पेशेंट में कराएं। जैसा आप जानते हैं, emaciation is a state of extreme leanness. It is not a disease, but it is an important symptoms of various disorders such as malnutrition, gastrointestinal tract की diseases, Addison disease, tuberculosis, anorexia, cancer, diabetes, hyperthyroid, starvation. इन कारणों से, स्टार्वेशन आदि कारणों से एमिशिएशन या कार्श रोग की उत्पत्ति होती है। आधुनिक मैनेजमेंट हम कैसे कर सकते हैं? तो टू ट्रीट दी कॉजेस, जिस वजह से कार्श हुआ है उनका इलाज करें। सिम्टोमिक मैनेजमेंट करना पड़ता है। रिच, न्यूट्रियस, इजीली डाइजेस्टेबल और बैलेंस डाइट का सेवन कराएं, यह मुख्य चिकित्सा है। यह हमको ध्यान में रखना चाहिए। औषधियों से ज़्यादा उसके खान पान में सुधार हो, बैलेंस डाइट पेशेंट को मिले, इसके बारे में हमको पेशेंट के बारे में जरूर सोचना चाहिए। तो इस तरीके से कार्श के बारे में कुछ जो बातें आवश्यक थीं वो हम लोगों ने चर्चा की। आप सबकी उपस्थिति के लिए पुनः आपको बहुत बहुत धन्यवाद। कल फिर इसी वक्त आपसे मुलाकात होगी एक नए रोग के साथ। पुनः धन्यवाद। जय आयुर्वेद।